नमस्कार दोस्तों, आज वर्तमान समय में इस कोविड महामारी में विश्व में जो सबसे बड़ी समस्या का सामना करना पड़ा है वो है ऑक्सीजन की कमी। और जो कृत्रिम ऑक्सीजन से आज आदमी इतना विचलित हो गया, जो थोड़ी सी ऑक्सीजन हम लोग बना पाते हैं, और जो पूरे विश्व को, पूरी पृथ्वी को ऑक्सीजन देने वाले हमारे जो पेड़ पौधे हैं, उनकी तरफ हम लोग ध्यान ही नहीं देते हैं। आज ऑक्सीजन के काफ़ी प्लांट लग रहे हैं हर हॉस्पिटल लेवल पे और है, लेकिन प्रकृति में ऑक्सीजन ज़्यादा से ज़्यादा कैसे पनपे, इस पर कोई विचार नहीं कर रहा है। तो इस बात को ध्यान में रखते हुए, क्योंकि हमारी युवाओं की टीम पिछले 15-20 साल से लगातार वृक्षारोपण के कार्य करते आ रही है, तो पूरी टीम ने बैठ के एक निर्णय लिया है कि 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस से हम इस वृक्षारोपण कार्यक्रम की एक जे जे एन ट्री प्लांट एक चैलेंज नाम से एक मुहिम सोशल मीडिया पे चला रहे हैं। उसको हम 5 जून से शुरुआत करके और उसका समापन करेंगे हम 16 सितंबर को, जो ओजोन दिवस है। इस दिन तक मैं मेरे युवा साथियों से कहना चाहूँगा कि वो ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाए। वो पेड़ की उपलब्धता के लिए मैं उनको बताना चाहूँगा कि ज़्यादा से ज़्यादा चाहिए हम नर्सरी से लें, हमारी टीम से संपर्क करके हमारे से ले सकते हैं। और वर्तमान समय में आप देख रहे हो ग्रामीण क्षेत्र में, क्योंकि नर्सरियों की दूरी रहती है, पेड़ों की समस्याएं रहती है, लेकिन आज नीम है, शीशम है, आज रोहिड़ा है, आज अल्डू है, इन सब के बीज बिखरे पड़े हैं। और क्योंकि अभी बारिश हो चुकी है तो उनके नीचे भी वो बीज अंकुरित भी होंगे और बीज भी हैं। तो जिन लोगों को पेड़ पौधे आसानी से मिल सकते हैं वो तो पेड़ पौधे ले जाके लगाएं, और जिनको पेड़ पौधे लेने में समस्या हो रही है तो ग्रामीण क्षेत्र पे आपको सबको पता है पेड़ों के नीचे अंकुरित पौधे भी मिलेंगे और बीज भी मिलेंगे। तो उनको भी अगर हम ले जाके अलग अलग जगह लगाएंगे और उनकी देखभाल करेंगे तो निश्चित तौर पे हम आने वाले समय में खुद एक ऑक्सीजन प्लांट के निर्माता होंगे और हम कह पाएंगे कि ये मेरा ऑक्सीजन प्लांट है, खुद का लगाया हुआ। और उसको जो भी व्यक्ति कोई पेड़ लगाता है, पौधा लगाता है, बीजारोपण करता है, और मैं तो ये तो कहता हूँ कि पुराने पेड़ों की भी निराई गुड़ाई करके उनको भी नया जीवन दान देता है, तो उसके साथ अपनी फ़ोटो लगा के और सोशल मीडिया पे हमारे साथ हैशटैग के माध्यम से जुड़ें और इस मुहिम को ज़्यादा से ज़्यादा, क्योंकि ये मुहिम जो है ये आपके अपने लिए है, क्योंकि जितनी ज़्यादा मात्रा में हम ऑक्सीजन बनाने के प्लांट, ओरिजिनल प्लांट वो लगाएंगे तो ही हम आने वाले समय में इन महामारियों से लड़ पाएंगे और एक जो कमी के दौर से हम गुजरे हैं। साथियों, आप सबको पता है सोशल मीडिया का ज़माना है और ज़्यादातर युवा शक्ति आज सोशल मीडिया पे जुड़ी हुई है, तो इस मुहिम को आप ज़्यादा से ज़्यादा ट्विटर पे और सोशल मीडिया पे, अपने ऑफिशियल पेज पे, अपने फेसबुक पे, इन पे ज़्यादा से ज़्यादा अपलोड करेंगे और इस मुहिम को जितनी ज़्यादा आगे बढ़ाएंगे उतनी ही बड़ी हमारे हित में, खुद के हित में ये चीज़ होगी। आप देखते हैं कि पिछले समय से हमारी पूरी टीम लगातार, चाहे कोई रिटायरमेंट पर्सन हो, चाहे हम बर्थडे में गए, चाहे हम एक कोई बुज़ुर्गों की बैठक में गए, वहाँ सब जगह हमने पौधे गिफ्ट में देने की एक परंपरा डाली हुई थी। और उसके तहत हमारे पिछले 10-15 सालों में लगाए हुए जो शमशान भूमियों में, पार्कों में, आज वो पौधे बड़े पेड़ बन के लहला रहे हैं। और इस मुहिम में अगर आप सभी मेरे युवा साथी जुड़ के और इसको अपनी मुहिम मानते हुए अगर काम करना शुरू कर दें तो इसकी शुरुआत आप 5 जून से करें और 16 सितंबर तक, क्योंकि पूरा पेड़ पौधे लगाने का समय है ज़्यादा से ज़्यादा, और उस पेड़ पौधे लगाने के साथ साथ उस चीज़ को, उस आपके इवेंट को आप अपने हैशटैग के माध्यम से ट्विटर और फेसबुक पे अपलोड करोगे तो अपने और युवा साथियों को प्रेरित कर पाओगे। आप सबको पता है जितना ज़्यादा हम प्रेरित करेंगे उतनी ज़्यादा ये मुहिम आगे बढ़ेगी। अगर ये मुहिम आगे बढ़ेगी तो अपने ही लिए नहीं, हमारे आने वाली पीढ़ियों के लिए भी हम एक बहुत बड़ा गिफ्ट सबको दे के जाएंगे। इसी के साथ मैं एक बार फिर कहना चाहता हूँ, इस मुहिम से ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़िए, इसको आप अपनी मुहिम मानिए और ज़्यादा से ज़्यादा वृक्षारोपण कीजिए। कहीं भी किसी भी अगर युवा साथी को पेड़ों की या कोई चीज़ की समस्या आ रही है तो हमारी टीम से संपर्क कर सकता है। लेकिन प्रतिदिन मैं तो ये कहता हूँ 5 जून से 16 सितंबर तक ये नियम बना लें कि आप खुद पौधारोपण करें, अपने रिश्तेदारों को प्रेरित करें, अपने दोस्तों को प्रेरित करें, और जो जितने ज़्यादा पेड़ लगाएगा उसको उतना ही बड़ा एक तरीके से प्रकृति की तरफ से और इस मानव जाति की तरफ से वो एक धन्यवाद का पात्र होगा।